नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल। आप देख रहे हैं Target is possible. जितने भी कॉमन सर्विस सेंटर यूज करने वाले CSC वीएलई भाई हैं, जिन्होंने आधार ucl सेवा केंद्र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिया है, उन लोगों के लिए यहाँ पे बहुत ही खुशखबरी निकल के सामने आ रही है, क्योंकि आंध्र प्रदेश के एक csc वीएलई को पहला आधार ucl केंद्र खोल दिया गया है और वे उस पर काम करना भी स्टार्ट कर चुका है। तो आप लोग यहाँ पे अभी भी सतर्क और अलर्ट हो जाइए। अगर आपने अभी तक आधार ucl के लिए आवेदन नहीं किया है तो आप लोग जल्द से जल्द ये आधार ucl के लिए आवेदन कर लें, ताकि आप भी अपने कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से आधार ucl सर्विस का लाभ दे पाएँ। वहीं देखेंगे आप लोग यहाँ पे जैसे ही कम्युनिटी बार में आप लोग आएंगे यहाँ पे और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो मैंने एक इमेज भी इसके संबंध में अपडेट कर दिया है। तो यहाँ पे देखेंगे Andhra Pradesh first ucl service in csc, यहाँ पे देखेंगे इन वीएलई ने इस सर्विस को लाइव किया है अपने डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से अपने कॉमन सर्विस सेंटर पे। अगर आप लोगों ने भी पूरे डॉक्यूमेंट्स और रिक्वायरमेंट को पूरा किया है तो आपका भी जल्द से जल्द आधार ucl का काम आपके कॉमन सर्विस सेंटर पे शुरू कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे वीएलई का नाम यहाँ पे दे रहा है के वेंकटा राव। ये इनके पास csc, इनके पास HDFC bank BC है और इन्होंने आधार ucl के लिए आवेदन किया था, इनको मिल गया। यहाँ पे देखेंगे ये आंध्र प्रदेश के वीएलई हैं और इनको बधाई दिया गया है csc के तरफ से। तो आप लोग भी जल्द से जल्द इसके लिए आवेदन कर दें ताकि आप लोगों को भी आधार ucl में काम करने का मौका मिल सके। वहीं दोस्तों आधार ucl में कैसे आवेदन करना है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, gadgets update Hindi dot com की ऑफिशियल वेबसाइट पे इसके संबंधित मैंने पूर्ण रूप से जानकारी दे रखी है। आप लोगों को इस वेबसाइट पे आ जाना होगा और यहाँ पे देखेंगे csc aadhaar ucl के संबंधित यहाँ पे मैंने लगातार आर्टिकल पोस्ट दिए हैं ताकि आप लोग जल्द से जल्द इसमें आवेदन करें और आप लोग भी अपने कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से आधार सेवा का लाभ अपने नज़दीकी ग्रामवासियों को या फिर अपने शहरवासियों को सेवा का लाभ दे सकें और इसमें कार्य कर सकें। लेकिन यहाँ पे कुछ लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसी समस्याएं भी बनी हुई हैं जिनकी वजह से आधार ucl csc वीएलई को लेने में दिक्कत आ रही है। वे है स्टैटिक्स आईपी। वैसे तो मैं अपने ओर से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि जितने भी स्टैटिक्स आईपी की समस्या उत्पन्न हो रही है उसका समाधान जल्द से जल्द csc और UIDAI की तरफ से जारी कर दिए जाएँ, ताकि ऐसे वीएलई जिनके गांव में ब्रॉडबैंड की सुविधा नहीं है वे भी आधार ucl पे काम कर सकें। तो एक दो और मैं आप लोगों को वीडियो दूंगा कि किस कंपनी का आप लोग अगर ब्रॉडबैंड लेंगे जिसमें आपको तत्काल प्रभाव से आपके एरिया में वे वे सर्विस उपलब्ध हो जाए और सस्ते में। इसके भी संबंध में मैं आर्टिकल और एक वीडियो आप लोगों को देने वाला हूं जल्द ही, जिससे कि 100 में पचासी परसेंट csc वीएलई अपना आधार ucl केंद्र खोल पाएंगे स्टैटिक्स आईपी के साथ। तो आप लोग वेट कीजिए, जल्दी मैं उसके संबंध भी जानकारी आप लोगों को उपलब्ध करा दूंगा। आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो भी आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। साथ ही साथ इस ब्लॉग पोस्ट में नीचे यहाँ पे एक Facebook का आपको पेज दिखाई देगा, आप लोग इसे अधिक से अधिक संख्या में ज़रूर लाइक करें। वहीं दोस्तों मैं जल्द ही आप लोगों को एक और सर्विस के बारे में बताने वाला हूं, जिसकी मदद से आप लोग किसी भी नागरिक का आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत आयुष्मान आयुष्मान गोल्डन कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे केवल P M J A Y I D की मदद से। अगर मान लीजिए किसी को आपने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत गोल्डन कार्ड बना के दिया था और किसी कारणवश उनका गोल्डन कार्ड गुम हो गया, खो गया, जल गया, वे लोग दोबारा कैसे प्राप्त करेंगे, इसके संबंधित आपको जल्द ही इसी वेबसाइट पे एक आर्टिकल मिलेगा। उस आर्टिकल को, उस आर्टिकल में दिए गए स्टेप को अगर आप लोग फॉलो कर लेंगे तो आप लोग भी बहुत ही आसानी से घर बैठे अपनी मोबाइल की मदद से खोए हुए गोल्डन कार्ड को दोबारा से प्राप्त कर पाएंगे। सो थैंक्स, जय हिंद, वंदे मातरम।